Exercise 12.2 question 3 factorize part 5 L M plus L plus M plus one. So part five हम यहाँ लिख लेते हैं L M plus L plus M plus one. हम यहाँ पे देखते हैं पहले दो टर्म्स में हमें एल कॉमन मिल रहा है तो हम एल को कॉमन रख लेते हैं। बचता है फ़र्स्ट टर्म में एम और सेकेंड टर्म से हम एल कॉमन ले चुके हैं तो कुछ भी नहीं बचा तो हम वन रख सकते हैं। मल्टीप्लाई करके हम चेक करते हैं L M L M L into one L. So हमारा फैक्टराइजेशन करेक्ट है। बाकी के दोनों टर्म्स में यहाँ पे हमें कुछ भी कॉमन नहीं मिल रहा है तो हम वन को कॉमन रख सकते हैं। फ़र्स्ट टर्म में हमें एम मिलता है प्लस सेकेंड टर्म में वन। अब हम देखते हैं कि पूरा ब्रैकेट कॉमन आ गया है M plus one M plus one. So हम m प्लस वन कॉमन रख लेते हैं और यहाँ पे हमें मिलता है एल और यहाँ बचता है one. So these are the two factors.